हेलो फ्रेंड्स, ये NCERT corner for life science का प्लेटफॉर्म है। आज हम इसके ऊपर AIIMS 2016 का जो पेपर हुआ था वो हम इसके ऊपर बायोलॉजी का पार्ट सोल्व करने जा रहे हैं। तो इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट इसमें दे रखा है, botanical name of pea plant is, pea plant का बॉटनिकल नेम पूछा तो बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा है, तो सभी को पता है ये चीज़, पाइसम सटाइवम होता है ये पी, पाइसम सटाइवम मटर का बॉटनिकल नेम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है which one of the following option is not related to gymnosperm. तो जिम्नोस्पर्म में इसमें से कौन सा है ना ऑप्शन दे रखा वो जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड नहीं। तो जिम्नोस्पर्म क्या होते हैं, जो जिसमें नेक्ड सीड पाया जाता है, नेक्ड सीड जिम्नोस्पर्म के अंदर, और इसके है ना कैरेक्टर दे रखे हैं इसमें। तो ये कौन सा इससे रिलेटेड नहीं है, sieve tube vessels companion cell, sieve cells tracheids albuminous cell, sieve tube tracheids albuminous cell, sieve cell vessels और कंपेनियन सेल। तो देखिए इसमें ऑप्शन फर्स्ट है ना वो इसमें जिम्नोस्पर्म में नहीं पाया जाता है, ये एंजियोस्पर्म में पाया जाता है, सीव, सीव ट्यूब वेसल और कंपेनियन सेल। तो सीव ट्यूब की जगह इसमें जिम्नोस्पर्म में सीव सेल्स पाई जाती हैं, वेसल्स की जगह इसमें ट्रैकिड्स पाई जाती हैं और कंपेनियन सेल की जगह इसमें एल्बुमिनस सेल पाई जाती हैं। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें होगा ऑप्शन नंबर वन है ना वो करेक्ट नहीं है, ये जिम्नोस्पर्म से रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है डिपाई से depicted picture is an enlarged view of microsporangium in which labelled structure A B C and D are respectively. तो देखो इसमें ना डायग्राम दे रखा है और ये क्वेश्चन कौन से चैप्टर से आया है, जो sexual reproduction of flowering plants है ना उसका क्वेश्चन है ये। तो इसमें लेबल डायग्राम दे रखा है और लेबल है ना उनको आपको बताना है कि ये लेबल किसके लिए यूज में दे रखा है। तो देखिए जो इसमें बाहर वाला आउटर कवरिंग है वो तो होता है इसमें एपिडर्मिस, एपिडर्मिस होता है, और एपिडर्मिस के नीचे इसमें दे रखा है ये एंडोथीसियम दे रखा है, और सी इसमें टेपिटम दे रखी है जिसमें लार्ज न्यूक्लियस पाया जाता है, टेपिटम दे रखी है सी इसमें टेपिटम दे रखी है, और डी इसमें दे रखी है microspore mother cell M M C. तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर टू। टू में दे रखी है एपिडर्मिस, एंडोथीसियम, टेपिटम और माइक्रो। ये जो लेयर है ये तो एपिडर्मिस दे रखी है इसमें, इसके नीचे वाली एंडोथीसियम दे रखी है और ये टेपिटम दे रखी है, मिडल लेयर इसमें न्यू दे रखा है लेबल करके, और ये माइक्रोस्पोर मदर सेल दे रखी है जिससे पोलन ग्रेन्स बनते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number two. Next question पे हम चलते हैं।
In the given diagram तो in L S of grass embryo select the correct option in which all the label parts A B C and D are correctly. तो देखिए जो ग्रास क्या होता है, मोनोकोट होता है, और इसमें मोनोकोट का जो एम्ब्रियो होता है ना उसका एल एस रिप्रेजेंट कर रखा है यहाँ पे, और उसमें भी लेबल डायग्राम दे रखा है, तो ये लेबल हमें पता करना है कि किस किस के लिए दे रखा है इसमें। तो देखो इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है ना वो है इसमें जो ये यहाँ पे जो ये अलग से ये पोर्शन दिखा रखा है ना, ये तो होता है स्क्यूटेलम, स्क्यूटेलम होता है ये, और बी इसमें होता है, ये होते हैं इसमें कोलियोप्टाइल, और ये सी इसमें होता है, ये एपिब्लास्ट होता है, और डी इसमें होता है कोलियोराइजा। तो ये चारों कि जिस ऑप्शन में वो करेक्ट हो जाएगा इसमें। तो देखिए इसमें ए दे रखा है स्कूटेलम, कोलियोप्टाइल, एपिब्लास्ट, इसी में हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन नंबर वन, इसका करेक्ट आंसर होगा। जो अलग से स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है लंबी सी, वो स्क्यूटेलम होता है, ये कोलियोप्टाइल होता है जिससे शूट अपेक्स बनता है, ये एपिब्लास्ट होता है और ये एक्सिलरी बड की तरह होता है इसमें, और ये होता है कोलियोराइजा, इससे रेडिकल बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें potato spindle tuber disease is caused by, जो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज है ये किसकी वजह से कोज होती है, तो ये वायरोइड्स की वजह से होती है। पोटैटो ये हमने बहुत सारे पी वाई क्यू किए ना हमने, उसमें सब में ही एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है। तो इसमें सीधा कभी ये पूछा कि वायरोइड्स क्या होते हैं, कभी ये मैच द फॉलोइंग में पूछा है, कभी डायरेक्टली स्पिंडल डिजीज दे के पूछा है। तो वायर वायरोइड्स क्या होते हैं, ये सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए पार्ट होता है जिसके बाहर कवरिंग नहीं पाई जाती है प्रोटीन की, प्रोटीन की जो कवरिंग है ना वो एब्सेंट होती है, इसमें एब्सेंट होती है। ये सिंगल स्टैंडर्ड इन्फेक्टेड आरएनए होता है। करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number three. Next question इसमें दिया है which of the following is tightly bound to apoenzyme. Apoenzyme से टाइटली बाउंड इसमें से क्या होता है, तो एपोएंजाइम से ना टाइटली बाउंड होता है प्रो, प्रोस्थेटिक ग्रुप, प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है ना वो इससे टाइटली बाउंड होता है। इसमें करेक्ट ऑप्शन दे रखा है ऑप्शन नंबर टू। एपोएंजाइम क्या होता है, होलो एंजाइम के साथ में जो भी पार्ट जुड़ता है ना, तो एपोएंजाइम के साथ में टाइटली बाइंड क्या होता है, प्रोस्थेटिक ग्रुप होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है मैच द फॉलोइंग दे रखा है, तो इसमें इंसुलिन क्या होता है, एंटीबॉडी, रिसेप्टर और ग्लूट फोर इसमें क्या दे रखा है। तो इंसुलिन क्या होता है, हमें सीधा सी बात पता है, हार्मोन होता है। एंटीबॉडी क्या होता है, फाइट इन्फेक्टियस एजेंट्स होते हैं, फाइटिंग। रिसेप्टर क्या होता है, इसमें सेंसरी रिसेप्शन होता है। और ग्लूट क्या होता है, enable glucose transport into cell होता है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर इसमें ए में थ्री, बी में टू, बी में टू नहीं है यहाँ पे, ए में थ्री, बी में वन, सी में फोर और डी में टू। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर टू।
इंसुलिन है वो हार्मोन होता है, एंटीबॉडी वो फाइटिंग एजेंट होता है इन्फेक्टियस एजेंट के लिए, रिसेप्टर होता है वो सेंसरी रिसेप्शन होता है, और ग्लूकोट ग्लूट फोर होता है वो ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट को इनेबल करता है, सेल्स को इनेबल करता है ग्लूकोज ट्रांसपोर्ट की टाइम। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है बच्चों, match the column first and column second and choose correct option. Column first और कॉलम सेकंड इसमें चूज करना दे रखा है। तो गोल्जी बॉडी क्या होती है, माइटोकॉन्ड्रिया क्या होता है, राइबोसोम, ये सेल ऑर्गेनेली दे रखे हैं और इसमें से इनके आगे फंक्शन दे रखे हैं, उनसे मैच करना है इनको। तो इसमें गोल्जी बॉडी क्या करता है, ये ग्लाइकोलिपिड एंड ग्लाइकोप्रोटीन का फॉर्मेशन करता है। ये ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन का फॉर्मेशन। माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है, एटीपी प्रोडक्शन। राइबोसोम क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस। और न्यूक्लियोलस क्या करती है, आर आर एन ए सिंथेसिस करती है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन दे रखा है, गोल्जी बॉडी है वो ऑप्शन ए में फोर, बी में थर्ड, सी में वन और डी में टू। तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन नंबर टू इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if two genes are situated at same distance on chromosome such that crossing over can easily occur, which of the following option will be true. तो देखो इसमें से दो जीन है वो पास पास है ना, एक क्रोमोसोम के ऊपर प्रेजेंट है, तो इसमें क्रॉसिंग ओवर है वो इजीली होता है, तो इसमें से ऑप्शन है वो ट्रू करना है। तो देखो इसमें से जब क्रॉसिंग ओवर इजीली होता है ना, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन दे रखा है, इसमें इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट होगा। इसमें पेरेंटल कॉम्बिनेशन है ना वो भी उतना ही बनेगा और न्यू कॉम्बिनेशन है ना वो भी उतना ही बनेगा। करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन नंबर थ्री होगा। इसमें पेरेंटल और न्यू कॉम्बिनेशन बनने के चांसेस फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें मैच द कॉलम, इसमें कॉलम फर्स्ट और कॉलम सेकंड को मैच करना है। तो इसमें दे रखा है पूसा सदाबहार, पूसा, देखिए इसके अंदर है ना ये प्लांट्स की वैरायटीज दे रखी हैं और इनके आगे इसमें से चूज करना कि ये वैरायटी कौन से प्लांट के लिए बनाई गई है। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए दे रखा है पूसा सदाबहार। तो पूसा सदाबहार है वो किसके लिए बनाई गई है, इसमें ये बनाई गई है चिल्ली के लिए। पूसा सदाबहार है ये चिल्ली की वैरायटी है। और पूसा सुब्रा है वो कावली फ्लावर की है। पूसा सवानी है वो है ओकरा की। और पूसा गौरव है वो है ब्रेसिका यानी सरसों मस्टर्ड के लिए। तो पूसा सदाबहार चिल्ली के लिए बनाई गई है, पूसा सुब्रा है वो कॉलीफ्लावर, और पूसा सवानी है वो ओकरा भिंडी के लिए, और पूसा गौरव है ब्रेसिका यानी मस्टर्ड के लिए। तो देखिए इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना ऑप्शन नंबर ए में दे रखा है टू और बी में कॉलीफ्लावर बी में फोर करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number four A two B four C three और डी वन, ये करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है which of the following method is not used for gene transfer in plants. तो देखिए जीन ट्रांसफर के लिए ना प्लांट्स में कौन सी मैकेनिज्म है ना वो यूज में नहीं ली जाती, बायोलिस्टिक, माइक्रो प्रोपगेशन, माइक्रो इंजेक्शन और एग्रीओबैक्टीरियम को कल्चर। तो देखो इसमें से बायोलिस्टिक होती हैं वो बायोलिस्टिक गन होते हैं और माइक्रो इंजेक्शन है ये भी इसमें यूज में लिया जाता है, एग्रीओबैक्टीरियम भी वेक्टर के रूप में यूज में लिया जाता है इसमें इसका प्लाज्मिड। तो करेक्ट ऑप्शन है ना वो इसमें होगा माइक्रो प्रोपोगेशन। माइक्रो प्रोपोगेशन क्या होता है, प्लांट टिश्यू कल्चर का टेक्निक होता है, इसमें प्लांट्स को कल्चर किया जाता है, जीन ट्रांसफर नहीं किया जाता। माइक्रो प्रोपोगेशन है ना वो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, to develop virus free potato culture what is used. Virus free potato culture के लिए हम ना इसमें से क्या यूज में लेते हैं, तो सीधी सी बात है वो वायरस फ्री पोटैटो कल्चर के लिए ना मेरिस्टेम कल्चर यूज में लिया जाता है। करेक्ट ऑप्शन मेरिस्टेम है ना, मेरिस्टेम पार्ट प्लांट का, उसको ना वायरस इन्फेक्ट नहीं करता है, मेरिस्टेम कल्चर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है reverse transcriptase using RNA forms which of the following. तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज है ना वो आरएनए के अंदर यूजिंग यूज में लिया जाता है, तो वो क्या किस चीज़ के लिए यूज में लिया जाता है, तो देखो इसमें रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम है ना वो आरएनए से जब डीएनए बनता है ना दोबारा आरएनए से जब डीएनए बनाया जाता है तब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की प्रोसेस काम में ली जाती है, तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए बनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 93 का ऑप्शन नंबर वन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है an immature stop codon leads to. Immature जो स्टॉप कोडोन होता है ना वो किसको छोड़ता है, तो वो नॉन सेंस म्यूटेशंस करता है। एम इमेच्योर जो स्टॉप कोडोन होता है ना वो कहीं भी म्यूटेट कर सकता है, नॉन सेंस म्यूटेशन होता है ये, non sense mutation. Next question इसमें दे रखा है the source of cyclosporin A. Cyclosporin A का सोर्स इसमें से क्या है, तो इसमें साइक्लोस्पोरिन का होता है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम। ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम से साइक्लोस्पोरिन ए है वो, ये चैप्टर है ना ट्वेंटी फोर के लिए शायद हटा दिया गया है। इसमें फूड ये स्ट्रेटेजीज होती थी ना वो पूछी जाती थी, जैसे क्या किस चीज़ से क्या बनाया जाता है।
तो ये साइक्लोस्पोरिन ए के ट्राइकोडर्मा पोलिस्पोरम से बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें statins commercially used as blood cholesterol lowering agent are produced by, इसमें भी यही पूछा है, मतलब ऐसा ही क्वेश्चन पूछा है। तो स्टेटिन है वो किससे बनाया जाता है? तो स्टेटिन्स बनाया जाता है मोनोस्कस परप्यूरियस होता है, उससे स्टेटिन्स बनाते हैं और ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल को कम करने के काम में आती है ये एजेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें gene silencing using RNAi technique is applied to make. Gene silencing की टेक्निक होती है आरएनएआई आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक बोलते हैं इसको। ये क्या बनाने के लिए काम में ली जाती है? तो निमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट होते हैं ना, ये बनाने के लिए काम में ली जाती है। जो बीटी कॉटन वगैरह का प्लांट बनाया गया है ना, ये आरएनएआई टेक्निक से बनाया गया है। इसमें जीन साइलेंसिंग की जाती है, RNAi RNA interference technique बोलते हैं इसको। तो ये निमेटोड रेजिस्टेंट प्लांट बनाने के काम में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें match the column first with column second and choose correct option. Parthenogenesis पूछा है, पार्थेनोकार्पी, एपोमिक्सिस पूछा है इसमें और पॉलीएम्ब्रियोनी पूछा। तो पार्थेनोजेनेसिस क्या होती है? पार्थेनोजेनेसिस इसमें होती है formation of embryo from egg cell without fertilization. Egg cell से ना एम्ब्रियो सीधा ही बन जाता है विदाउट फर्टिलाइजेशन के, तो इसको तो बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। और पार्थेनोकार्पी क्या होती है? पार्थेनोकार्पी होती है कार्पी यानी fruit, formation of fruit without fertilization. ये फ्रूट्स का फॉर्मेशन है ना वो भी विदाउट फर्टिलाइजेशन इसमें होता है। और इसमें एपोमिक्सिस क्या होता है? Formation of seed without fertilization, seed का फॉर्मेशन है वो विदाउट फर्टिलाइजेशन होता है। और पॉलीएम्ब्रियोनी क्या होता है कि एक ही एम्ब्रियो के अंदर बहुत सारे सीड बनते हैं, एक ही एम्ब्रियो के अंदर बहुत सारे। तो पार्थेनोजेनेसिस विदाउट फर्टिलाइजेशन एम्ब्रियो बनता है, पार्थेनोकार्पिस विदाउट फर्टिलाइजेशन है वो इसमें फ्रूट बनता है, एपोमिक्सिस में विदाउट फर्टिलाइजेशन सीड बनता है। और पॉलीएम्ब्रियोनी क्या होती है, जब एक से ज़्यादा इसमें सीड बनते हैं एक ही एम्ब्रियो में। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ए में फोर, बी में थर्ड, सी में टू। तो करेक्ट ऑप्शन है ना बच्चों इसमें होगा option number two, correct option इसमें ऑप्शन नंबर टू है। नेक्स्ट क्वेश्चन है denitrification process is carried by. जो डीनाइट्रिफिकेशन का प्रोसेस है ना वो किसके द्वारा होता है? तो डीनाइट्रिफिकेशन का प्रोसेस है ना वो होता है स्यूडोमोनास और थायोबेसिलस के द्वारा। स्यूडोमोनास दो बैक्टीरिया होते हैं और थायोबेसिलस। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें होगा option number three. Next question इसमें दे रखा है Ecologist evaluate the species diversity on the basis of which parameter. तो स्पीसीज डाइवर्सिटी है ना, वो इकोलॉजिस्ट किसकी पैरामीटर पे है ना चूज करते हैं? तो species richness and evenness, only species richness, only evenness और डिस्ट्रीब्यूशन एंड एडेप्टेबिलिटी। तो देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना वो होगा स्पीसीज रिचनेस। ज़्यादा स्पीसीज कहाँ पे पाई जाती हैं और उसमें से वो स्पीसीज वहीं पे इवनेस यानी वहीं पे बनी है क्या, तो ये स्पीसीज डाइवर्सिटी उससे चूज होती है, यानी वो स्पीसीज पहले से वहाँ थी क्या। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर होगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है the primary acceptor of C O two in C three plants. C three plants के अंदर प्राइमरी एक्सेप्टर होता है सी ओ टू का, वो क्या होता है? तो आर यू बी पी होता है। देखिए सी थ्री प्लांट्स में तो होता है आर यू बी पी और सी फोर प्लांट्स में होता है P E P. Correct option होगा इसमें option number one. Next question इसमें पूछा है which of the following set contains macronutrients. तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स का सेट पूछा तो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं वो तो ज़्यादा चाहिए प्लांट्स को, और जो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं वो कम भी काम में, कम में भी काम चल जाता है इनका। तो नेक्स्ट इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा पी एन के एम जी और के एम एन एफ ई को। देखो सबसे पहला ऑप्शन इसमें करेक्ट है, फॉस्फोरस, नाइट्रोजन, पोटेशियम और मैग्नीशियम है, ये प्लांट्स को सबसे ज़्यादा चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है select odd one out with respect to plant group. तो इसमें प्लांट ग्रुप दे रखे हैं और ये ओड है ना वो इसमें से सिलेक्ट करना है हमें। तो साइकस, पाइनस और सिड्रस ये तीनों ही जिम्नोस्पर्म होते हैं। ये इसमें फ्यूनेरिया, स्फेग्नम एंड मर्केंसिया ये ब्रायोफाइट्स होते हैं। स्पाइरोगायरा, वोल्वेक्स और यूलोथ्रिक्स ये तीनों एल्गी होते हैं। सिलेजिनेला, पॉलीट्राइकम और पोरफायरा। तो देखो इसमें से सिलेजिनेला और तो होता है टेरिडोफाइट, पॉलीट्राइकम होता है इसमें ब्रायोफाइट और पोरफायरा इसमें होता है एल्गा। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर सिलेजिनेला, पॉलीट्राइकम और पोरफायरा। पोरफायरा तो होता है एल्गी, पॉलीट्राइकम होता है ब्रायो और सिलेजिनेला होता है टेरिडोफाइट। करेक्ट ऑप्शन ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following set is a synthetic PGR. तो सिंथेटिक पीजीआर का जो करेक्ट ऑप्शन इसमें पूछा है तो वो क्या होता है? तो देखो सिंथेटिक पीजीआर किसको बोलते हैं? प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर जो सिंथेटिक यानी आर्टिफिशियली जो बनाया जाता है ना लैब में, तो उस वो होता है सिंथेटिक पीजीआर। तो kinetin, two four D N N A, तो यही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसमें काइनेटिन बनाया जाता है आर्टिफिशियली टू फोर डी और एन एन ए, ये दोनों ऑक्सिन हैं और ये साइटोकाइनिन है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number one. Next question इसमें पूछा match the item of column first, column first और कॉलम सेकंड को इसमें मैच करना। तो मॉर्फिन, निकोटिन, मार्जिवाना, तो ये देखो ड्रग्स दे रखे हैं और इनके सामने इनके कैनिबस सटाइवा ये प्लांट्स दे रखे हैं, इनको आपस में मैच करना है। तो मॉर्फिन इसमें से क्या होता है, मॉर्फिन होता है वो निकलता है पेपेवर सोमनीफेरम से, मॉर्फिन निकलता है पेपेवर सोमनीफेरम, निकोटिन निकोटियाना टोबेकम से, मारिजुआना है ये किससे निकलता है, कैनाबिस सटाइवा से, और कोकोआ एल्कोलिड वो क्या है, इरिथ्रोक्सिलम कोका से निकलता है। तो मॉर्फिन पेपेवर सोमनीफेरम यानी अफीम का प्लांट होता है, निकोटिन निकोटियाना टोबिकम यानी तंबाकू का प्लांट होता है, मारिजुआना कैनाबिस सटुआ ये कैनाबिस सटुआ धतूरा का प्लांट होता है, और कोका एल्केलोइड्स ये इरिथ्रोजाइलम कोका से निकलता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number two. Next question इसमें हम देखते हैं, maximum mass of the bones is made up of. तो मैक्सिमम जो मास होता है ना बोन्स का वो किससे बना होता है, तो सबसे ज़्यादा बोन्स के अंदर क्या पाया जाता है, तो इसमें कैल्शियम और फॉस्फेट पाया जाता है बोन्स के अंदर सबसे ज़्यादा, तो क्रिस्टल ऑफ कैल्शियम और फॉस्फेट इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है बोन्स के अंदर जब प्रोटीन की बात आती है बॉडी के अंदर तो, तो कोलेजन प्रोटीन पाई जाती है एनिमल्स में, लेकिन इसमें बोन का मास पूछा सबसे ज़्यादा किससे बना, तो ये क्रिस्टल ऑफ कैल्शियम फॉस्फेट के बने होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा है which of the following statement is true about cockroach. तो कॉकरोच के लिए इसमें फॉलोइंग स्टेटमेंट है वो ट्रू पूछा है, तो इसमें in female anal style is present, तो ये तो रॉन्ग हो गया, फीमेल में एनल स्टाइल नहीं होती है। Labrum is the outer most part of mouth, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन यही हो जाएगा, जो माउथ का आउटर मोस्ट मोस्ट जो पार्ट होता है ना वो लेब्रम ही होता है कॉकरोच के अंदर, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number two. Next question है in human body creatinine is produced by, human body के अंदर क्रिएटिनिन है वो किससे बनता है, तो break down product of creatine phosphate of muscles, by product of uric acid in kidney, by product of urea in kidney, by product of ammonia in liver. तो देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना वो क्रिएटिन फॉस्फेट होता है ना, ये मसल्स के अंदर होता है और इसके ब्रेकडाउन से क्रिएटिन बनता है और उसके बाद में ये लीवर में जाता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर वन, मसल्स के अंदर क्रिएटिन फॉस्फेट पाया जाता है और ये टूटने के बाद में क्रिएटिन बनता है इनसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें in nerve conduction during depolarization, जब नर्व कंडक्शन होता है ना, नर्व इम्पल्स न्यूरॉन्स के अंदर ट्रांसमीटर होता है, तो डीपोलराइजेशन के मतलब कारण इसमें क्या होता है, क्या होता है जब डीपोलराइजेशन इसमें होता है, तो देखो जब डीपोलराइजेशन होता है ना तो जो ये न्यूरॉन की ये मेम्ब्रेन होती है ना, इनसे सोडियम ये आउटफ्लक्स होता है सोडियम का, ये इनफ्लक्स होता है। तो इसमें सोडियम का इनफ्लक्स होता है डीपोलराइजेशन में, सोडियम आयंस है ना वो मेम्ब्रेन के अंदर जाते हैं इसमें। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number one. Next question है इसमें blood groups are controlled by antigen which are present. Blood groups है ना वो एंटीजन्स के द्वारा कंट्रोल होते हैं, तो वो कहाँ पे पाए जाते हैं एंटीजन से? तो ये आरबीसी की मेम्ब्रेन के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। आरबीसी की जो ये मेम्ब्रेन होती है ना, इसके ऊपर ये रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं एंटीजन के। तो ओ में तो ए और बी दोनों एब्सेंट होते हैं, ए बी में ए और बी दोनों एंटीजन प्रेजेंट होते हैं, बी में ए प्रेजेंट होता है और ए में बी प्रेजेंट होता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number two. Next question है इसमें which of the following is correct match. तो करेक्ट मैच पूछा तो इसमें Balanoglossus, Hemichordata, internal fertilization sexes are separate, Aplysia Mollusca segmented body, Pristis Porifera spicules skeleton, Pleurobranchaea Ctenophora tissue level. तो इसमें देखो प्लूरोब्रैंकिया होता है ना, वो टीनोफोरा का प्लांट इसमें ऑर्गेनिज्म एनिमल होता है और इसमें टिश्यू लेवल का ऑर्गेनाइजेशन पाया जाता है। सबसे पहले होता है पोरीफेरा, पोरीफेरा के बाद में आता है निडेरिया यानी सिलेंट्रेटा, और सिलेंट्रेटा के बाद में आता है टीनोफोरा। तो टीनोफोरा होता है ना, उसके अंदर प्लूरोब्रैंकिया होता है, बोराए, टीनोप्लाना, ये इसमें जो कॉम्प्लेंट वगैरह पाई जाती है तो टीनोफोरा का होता है ये। और इसमें टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है। टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन सबसे पहले किसमें मतलब दिखता है तो वो निडेरिया होता है ना, सिलेंट्रेटा प्लांट, सिलेंट्रेटा एनिमल्स उनमें दिखाई देता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number four. Next question इसमें दे रखा है arrange following elements in the order of their abundance in human body. तो ह्यूमन बॉडी के अंदर इनका अरेंज पूछा है, पाने मतलब सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है, उससे कम क्या पाया जाता है। तो देखो ह्यूमन बॉडी के अंदर है ना सबसे मतलब पाए जाने का जो रेशियो है ना, तो उसमें देखो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर टू है। सोडियम और पोटेशियम है वो ऑलमोस्ट इक्वल पाए जाते हैं, फिर उस उससे कम फे, फेरक फेरिस यानी लोहा पाया जाता है और उससे कम कॉपर पाया जाता है। सोडियम है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है, इनमें चार ही पूछे हैं इनमें से, तो सबसे ज़्यादा सोडियम और पोटेशियम पाए जाते हैं, उससे कम लोहा पाया जाता है और उससे कम कॉपर पाया जाता है। ह्यूमन बॉडी के अंदर पूछा तो ये बायोमोलिक्यूल से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स। प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स क्या होते हैं? इसमें पूछा are formed by Sertoli cell, are formed by spermatogonia by meiosis division, give rise to haploid secondary spermatocytes और give rise to spermatids directly. तो देखो प्राइमरी जो स्पर्मेटोसाइट होते हैं ना उनमें होता है मियोसिस, और मियोसिस के बाद में ये बनाते हैं सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट। तो करेक्ट ऑप्शन इसमें होगा give rise to haploid secondary spermatocyte. Correct option होगा इसमें option number three. Next question इसमें दे रखा है पैनक्रियाज सिक्रेट। पैनक्रियाज क्या सिक्रेट करता है? Steroid hormones only, proteinaceous hormone only, both steroid and peptide hormone, और इसमें फोर दे रखा है नन ऑफ these. तो पैनक्रियाज है ना वो मोस्टली प्रोटीन के बने हार्मोन ही सिक्रेट करता है। इसमें पैनक्रियाज क्या करता है? प्रोटीन के बने हार्मोन सिक्रेट करता है। इसमें अल्फा, बीटा, डेल्टा और पेप्टाइड सेल्स पाई जाती हैं चार तरह की। तो अल्फा से होता है ग्लूकागोन, बीटा से होता है इंसुलिन, डेल्टा से होता है सोमेटोस्टेटिन और इससे होता है पेप्टाइड। ये चारों ही पेप्टाइड हार्मोन होते हैं। करेक्ट ऑप्शन इसमें होगा option number two, proteinaceous hormone only. Next question है, even if there is no damage in photoreceptor cell still the person not able to see due to damage of each part of the eye. देखो फोटो रिसेप्टर सेल है ना वो भी डैमेज नहीं हुई है, तो कौन सा जो ऑर्गन है वो डैमेज हो जाएगा जिससे आदमी को दिखाई नहीं देता? तो कॉर्निया होता है। कॉर्निया जब डैमेज हो जाता है ना, कोई भी लॉस मत हो जाए आपकी आई के अंदर, क्योंकि कॉर्निया के अंदर है ना ब्लड सप्लाई वगैरह नहीं होती, तो इसके अंदर है ना इस इनकी जो ये डैमेज होते हैं ना फोटो रिसेप्टर सेल्स वगैरह, तो इनका इसके ऊपर फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर कॉर्निया डैमेज हो गया ना तो आपको वो रीज़न होता है कि जब सेल्स तो डैमेज नहीं होती लेकिन कॉर्निया डैमेज हो गया तो आपको दिखाई नहीं देगा, विजुअलाइजेशन नहीं बनेगा आई के अंदर। सेंसरी पार्ट से ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a method of birth control. कौन सी मेथड है जो बर्थ कंट्रोल में काम में ली नहीं ली, ली जाती? तो इसमें tubectomy, vasectomy, periodic abstinence of coitus from ten to seventeen days और periodic abstinence of coitus from the day इसमें दिया है। इसमें फोर नंबर का ऑप्शन में दिया है six to ninth menstruation cycle. तो देखिए करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर फोर होगा। ट्यूबेक्टोमी भी होती है, वैसेक्टोमी भी होती है और पीरियोडिक जब हम टेन से लेके सेवनटीन तक इसमें कोटियस पीरियोडिक अबस्टेंस करते हैं तब भी नहीं होता है। तो जो सिक्स और नाइन्थ का है ना वो इसमें कोई फंक्शन नहीं करता। करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि इस टाइम ओवा रिलीज नहीं होता है तो फर्टिलाइजेशन कहाँ से होगा इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें पूछा है select the correct option about the given diagram. तो डायग्राम में से करेक्ट पूछा तो A alligator dry cornified skin, four chambered heart, B Macropus, B इसमें दिया है मैक्रोपस ओविपेरस यूरियोटेलिक, और सी इसमें दिया है क्रोकोडियल्स, ओविपेरस और फोर चैम्बर हार्ट। बी इसमें दिया है ओपोसम, विविपेरस या यूरियोटेलिक। देखो तो इसमें ये हमें नजर आ रहा है, तो ये एलिगेटर है। एलिगेटर का जो माउथ होता है ना वो वी सेप्ट ऐसे होता है, वी सेप्ट, क्रोकोडाइल नहीं होता है, क्रोकोडाइल का यू सेप्ट होता है। तो एलिगेटर है, इसमें ड्राई कॉर्न ये होता है रेप्टाइल। रेप्टाइल के अंदर क्या होता है, एपिडर्मल स्केल्स पाए जाते हैं बॉडी के ऊपर, और फोर चैम्बर्ड इसमें हार्ट होता है। देखो रेप्टाइल्स होते हैं ना उनके अंदर थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है, बट इसमें एक एक्सेप्शन होता है कि क्रोकोडाइल में फोर चैम्बर्ड, क्रोकोडाइल की जो स्पीसीज होती है ना, एलिगेटर भी क्रोकोडाइल ही होता है वैसे, तो इसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number A. Next question है select the correct option about given diagram. तो बी इसमें दे रखा compound epithelium for protection and cover the dry surface. तो देखिए ये कंपाउंड एपिथेलियम का क्या क्या होता है इसमें कैरेक्टर, तो इसमें बहुत सारी इसकी लेयर्स पाई जाती हैं, सिंगल लेयर्ड नहीं होती है ये, और ये ड्राई स्किन को कवर करने का काम करती है प्रोटेक्शन का। A squamous epithelium for diffusion and filtration, तो इसमें स्क्वेमस एपिथेलियम है, <clears throat> ये क्यूबॉइडल दे रखी है इसमें, तो ये डिफ्यूजन और फिल्ट्रेशन का वर्क नहीं करती है इसमें। जो डिफ्यूजन और फिल्ट्रेशन का वर्क करती है ना वो सिंपल एपिथेलियम होती है, क्यूबॉइडल नहीं होती है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें cube like cells found in wall of blood vessels and air sacs of lung. नहीं, इसमें जो टाइल लाइक सेल्स होती है ना सिंपल एपिथेलियम की, वो पाई जाती हैं ब्लड वेसल्स और एयर सेक ऑफ लंग में। B compound epithelium multilayered found in tubular part of nephron, tubular part में नेफ्रॉन में ये नहीं पाई जाती है। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर बी होगा। ये क्या है, कंपाउंड एपिथेलियल है, मल्टीलेयर्ड होती है और ये प्रोटेक्शन का वर्क करती है स्किन को। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें estrogen is use to avoid pregnancy because, estrogen है वो प्रेगनेंसी को अवॉइड करने के काम आता है क्योंकि ये prevents ovulation and implantation, prevents fertilization, inhibit sperm motility और फॉर्म सर्विकल। तो देखो एस्ट्रोजन होता है ना वो ओव्यूलेशन और इम्प्लांटेशन की प्रोसेस है ना उसको <clears throat> रोकता है ये। एस्ट्रोजन जब ज़्यादा होगा तो फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, ओव्यूलेशन ही नहीं होता है उस टाइम, तो कहाँ से फर्टिलाइजेशन होगा, तो ये प्रेगनेंसी को अवॉइड करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है cholecystokinin help in secretion of, तो कोलिसिस्टोकाइनिन जो होता है ना वो किससे निकलता है, वो वो निकलता है ड्यूडोनम से, ड्यूडेनम से। और ये किसके सिक्रेशन में हेल्प करता है, तो ये ये कोलिसिस्टोकाइनिन जब ज़्यादा निकलता है तो पैनक्रियाटिक एंजाइम्स है ना वो रिलीज होते हैं पैनक्रियाटिक सेल्स से, एसिनी की जो सेल्स होती है ना उनसे ये रिलीज होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है, देखो इसमें ना आगे क्वेश्चन दे रखे हैं ट्वेंटी, असर्शन और रीजन बेस्ड क्वेश्चन दे रखे हैं इसमें।
तो इसमें दे रखा है in angiosperms endosperm nucleus is triploid as it is form due to fusion, triple fusion. Gymnosperm lack endosperm because they lack triple fusion. तो देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना, वो ऑप्शन है इसमें जिम्नोस्पर्म के अंदर क्या होता है, ट्रिप्लोइड एंडोस्पर्म पाया जाता है। न्यूक्लियस इसमें ट्रिप्लोइड होता है क्योंकि ये इसमें ट्रिपल फ्यूजन पाया जाता है। इसमें दो बार है ना एंजियोस्पर्म के अंदर डबल फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस होता है। और जिम्नोस्पर्म के अंदर क्या होता है, हैप्लोइड एंडोस्पर्म पाया जाता है। इसमें एक बार फर्टिलाइजेशन होता है, इसमें हैप्लोइड एंडोस, देखिए इसमें लैक एंडोस्पर्म नहीं होता, ये एंडोस्पर्म प्रेजेंट होता है जिम्नोस्पर्म के अंदर, लेकिन ये क्या होता है, हैप्लोइड होता है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना ऑप्शन नंबर सी होगा। असर्शन इसमें ट्रू है और रीजन इसमें फॉल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें, in C four plants both C three and C four cycles are present, so they are more efficient plant. Reason इसमें दे रखा है photo respiration is a useful process. तो देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना वो होगा सी फोर प्लांट्स है ना वो मोर इफिशियंट होते हैं, क्योंकि इनके अंदर क्या है कि सी ओ टू है ना उसको एक्सेप्ट करने के लिए एक अलग तरह का मैकेनिज्म पाया जाता है और ये इसमें ओ टू कंसंट्रेशन ज़्यादा होता है बाहर, और फोटो रेस्पिरेशन की प्रोसेस है ना वो यूजफुल प्रोसेस नहीं होती। इसमें फोटो रेस्पिरेशन है ना वो कम होता है सी फोर प्लांट्स में, इसलिए ये मोर इफिशियंट है। इसमें सी थ्री और सी फोर दोनों ही साइकिल प्रेजेंट होते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर सी होगा। C four plants more efficient इसलिए इसमें फोटो रेस्पिरेशन है वो कम पाया जाता है और फोटो रेस्पिरेशन वो यूजफुल नहीं हार्मफुल प्रोसेस होता है एक तरह से ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें golden rice is obtained by mutation breeding. तो देखो जो गोल्डन राइस है ना वो म्यूटेशन ब्रीडिंग की वजह से नहीं है, नहीं होती है ये, ये जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप होती है, जी एम, जी एम सी होता है, it is a G M crop. तो देखो इसमें है ना म्यूटेशन ब्रीडिंग से नहीं, ये जीन ट्रांसफ़र की मेथड से, प्लांट ब्रीडिंग मेथड से ये <clears throat> पाई जाती है ये। तो इसमें असर्शन जब रॉन्ग हो गया ना तो इसमें कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं दे रखा है जो असर्शन जिसमें रॉन्ग होता है, तो इसमें सिर्फ असर्शन रॉन्ग होने का ऑप्शन है ना वो डी है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप तो है ये, बट इसमें जो फर्स्ट असर्शन वाला पोर्शन है ना वो रॉन्ग दे रखा है, तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन होगा option number four. Next question इसमें दे रखा है Acetobacter aceti can be used for commercial production of acetic acid.
और azoto Azotobacter rhizogenes produce secondary metabolite. तो देखो इसमें है ना एसिटोबैक्टर एसिटाई से तो मिल एसिटिक एसिड है ना वो ऑब्टेन किया जाता है, और एजिटो एग्रोबैक्टर राइजोजिनस है ना उससे सेकेंडरी मेटाबोलाइट। तो दोनों ही स्टेटमेंट है ना ये ट्रू है, असर्शन भी ट्रू है और रीजन भी ट्रू है। तो इसमें लेकिन ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं दे रखा, दोनों अलग अलग स्टेटमेंट दे रखे हैं। तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number B. Next question है the bond strength of AT and GC are same, both are nitrogen base pair. तो देखो इसमें है ना एटी और जीसी के अंदर है ना बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ होती है ना वो सेम नहीं होती है। एक के अंदर तो डबल बॉन्ड पाए जाते हैं, एक के अंदर ट्रिपल बॉन्ड पाए जाते हैं। तो इसको तोड़ने के लिए ना एनर्जी रिक्वायर भी अलग अलग होता है। और बोथ आर नाइट्रोजन बेस, तो नाइट्रोजन बेस तो है ही ये, लेकिन ये बॉन्ड स्ट्रेंथ है ना इनकी सेम नहीं होती है। तो इसमें असर्शन जब रॉन्ग हो गया ना तो अपने आप ही करेक्ट ऑप्शन इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि असर्शन इसमें रॉन्ग का ऑप्शन ऑप्शन फोर ही देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें crop gives better yield if lady bird are left in crop fields, they pay feed on pest butterfly. तो जब खेत में लेडी बर्ड है ना वो वहाँ पे पाई जाती है ना तो फसल है ना वो अच्छी होती है। तो क्रॉप यानी है ना मतलब ज़्यादा बेटर प्रोडक्शन होता है फील्ड्स के अंदर। तो they feed on pest butterfly, वो पेस्ट बटरफ्लाई को है ना खा लेते हैं। तो देखो जो इसमें लेडी बर्ड होती है ना वो होती है, वो क्या करती है, वो ज़मीन को खोदती है और खोदने की वजह से है ना एयर कैविटी ज़्यादा बन जाती है और प्लांट की ग्रोथ अच्छी होती है क्योंकि उन्हें प्लांट्स को अच्छे से हवा मिलती है। ये पेस्ट बटरफ्लाई को फीड नहीं करती है। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर असर्शन तो ट्रू है, रीजन फॉल्स है, तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number C. Next question है nematode infection can be treated by R N A I interference. और रीजन इसमें दे रखा है Meloidogyne incognita is responsible for root knot disease in certain dicots. तो देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन है निमेटोड को इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए आर एन ए आई यूज में ली जाती है और ये मेलोडिनिया जो इनकॉग्निटिया है ना ये रिस्पॉन्सिबल है रूट नोट डिजीज के लिए डाइकोट रूट्स में। तो दोनों ही असर्शन और रीजन दोनों ही ट्रू हैं, तो करेक्ट, बट ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, दोनों स्टेटमेंट है ना वो अलग अलग दे रखी हैं, तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number B. Next question दे रखा है heterocyst are found in nitrogen fixing BGA. Heterocyst होती है ना वो नाइट्रोजन फिक्सेसिंग बीजीए नाइट्रोजन फिक्सेसिंग करती है बीजीए के अंदर। BGA are very useful nitrogen fixator. तो बीजीए है ना वो यूजफुल नाइट्रोजन फिक्सेशन, तो हेटेरोसिस्ट है ना वो एक तरह से नाइट्रोजन फिक्सेसिंग के लिए एक तरह की सेल्स होती हैं और इनके अंदर ये प्रेजेंट होता है इनका मेथड नाइट्रोजन फिक्सेसिंग करने का, और ये वेरी यूजफुल। तो दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं, बट ये इसका एक्सप्लेनेशन नहीं है कि हेटेरोसिस्ट क्यों करती हैं इसको, क्या रीजन होता है जब हेटेरोसिस्ट नाइट्रोजन फिक्सेशन करती हैं। तो करेक्ट ऑप्शन है ना इसमें ऑप्शन नंबर होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है, असर्शन दे रखा है all cell having uncontrolled growth है आर कैंसरियस। तो देखो इसमें है ना करेक्ट ऑप्शन है ना असर्शन दे रखा है कि जो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होती है ना वो हमेशा कैंसर ही होती है, तो इसमें ये रॉन्ग हो गया। अनकंट्रोल्ड ग्रोथ हमेशा है ना कैंसर नहीं बनाती है। UV rays can cause cancer, UV rays हैं वो कैंसर को कोज करती हैं। तो देखो ये कर भी सकती हैं म्यूटेशन करके और नहीं भी कर सकती हैं इसका भी, तो इसमें दोनों असर्शन और रीजन दोनों ही रॉन्ग दे रखे हैं, तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें ऑप्शन नंबर डी। असर्शन दे रखा है enzyme are found in globular form, enzyme are tertiary structure of protein molecule. तो देखो एंजाइम है ना वो ग्लोबुलर फॉर्म में पाए जाते हैं और ये टर्सरी स्ट्रक्चर होती हैं। तो ग्लोबुलर फॉर्म में पाए जाने का रीज़न यही होता है कि ये टर्सरी फॉर्म में पाए जाते हैं। तो इसमें रीज़न और असर्शन और रीजन दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं और ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, तो ये होगा option number A. Globular form में पाए जाने का मतलब क्या होता है, ये जब टर्सरी स्ट्रक्चर में पाए जाते हैं उस टाइम ये स्टेबल होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें Turner syndrome is characterized by short stature and infertility that is due to forty five chromosome with XO. तो देखो ये जो टर्नर सिंड्रोम होता है ना ये इसके अंदर है ना मतलब स्ट्रक्चर यानी छोटी होती है और इनफर्टिलिटी यानी ये नॉन फर्टाइल होता है, ये ऑर्गेनिज्म यानी एनिमल होता है, ये वुमेन्स के अंदर पाई जाती है टर्नर सिंड्रोम। तो इसका रीज़न क्या होता है, ये फोर्टी फाइव जो क्रोमोसोम होता है ना वो एक्सो होता है, यानी इसके अंदर एक एक क्रोमोसोम का जो भी पार्ट होता है ना वो वो इसमें लेस हो जाता है। तो इसका रीज़न भी ट्रू है और असर्शन भी ट्रू है, तो करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें option number A. Turner syndrome है वो फोर्टी फाइव जो क्रोमोसोम होता है ना उसके अंदर एक क्रोमोसोम का लॉस होने से होता है और ये इसके अंदर ऑर्गन है वो शॉर्ट हो जाते हैं और इनफर्टाइल इनफर्टाइल वुमेन बनता है इसके अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें प्लांट ग्रोथ रेगुलेट असर्शन दे रखा plant growth regulator are essential for plant growth, aquaporins help in transport of water.
तो दोनों स्टेटमेंट अलग दे रखे हैं। प्लांट पीजीआर होते हैं ना, वो इसेंशियल होते हैं प्लांट ग्रोथ के लिए। अक्वापोरिन होती है, एक प्रोटीन होती है जो वाटर ट्रांसपोर्ट के लिए सेल मेम्ब्रेन में पाई जाती हैं। तो दोनों स्टेटमेंट हैं वो ट्रू हैं, तो और ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, दोनों स्टेटमेंट अलग अलग हैं वो ट्रू हैं, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा option number B. Next question इसमें दिया है, इफ द असर्शन दिया if the bicuspid valve is damaged then the blood supply to dorsal aorta is decreased. Reason bicuspid valve occurs between right atrium and right ventricle. तो देखो इसमें बायोकप्सिड जब वाल है ना वो डैमेज हो जाता है तो डोर्सल एरोटा में ब्लड लेवल है ना वो कम हो जाता है, ब्लड सप्लाई कम हो जाती है। और बायोकप्सिड वाल होता है ना वो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में पाया जाता है। तो देखो इसमें है ना करेक्ट ऑप्शन, ये तो असर्शन तो ट्रू है लेकिन रीजन इसमें है ना फॉल्स दे रखा। बायोकप्सिड वाल है ना वो लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में पाया जाता है, ये राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकप्सिड वाल पाया जाता है। तो असर्शन तो ट्रू है और रीजन फॉल्स है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C. Next question है primary spermatocyte contains assertion 46 chromosome. Assertion दे रखा है primary spermatocytes contain 46 chromosome, और इसमें सेकंड दे रखा है secondary spermatocytes also contain 46 chromosome. तो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट होता है ना वो तो होता है डिप्लॉइड, टू एन स्ट्रक्चर होती है और इसके अंदर 46 क्रोमोसोम होते हैं। लेकिन जो सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट्स है ना वो इसकी मियोसिस से बनता है प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट की, और उसके अंदर भी 46 क्रोमोसोम पाए जाते हैं। ये गलत है, इसके अंदर 20 हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होती है सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट, इसके अंदर 24, 23 क्रोमोसोम प्रेजेंट होते हैं। तो असर्शन तो ट्रू है और रीजन है वो फॉल्स है, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा option number C. Next question इसमें दे रखा है वोचेरिया ब्रेंकोफ्टाई कोजेज एलिफेंटाइटिस। वोचेरिया जो ब्रेंकोफ्टाई है वो वेल एलेम एलिफेंटे हाथी पाँव का जो रोग होता है ना, जिसमें मतलब बहुत सारा ये it is transmitted by female Culex mosquito. तो देखो वोचेरिया जो ब्रिंकोफ्टाई होता है ना वो एलिफेंटाइटिस के लिए ये रेस्पॉन्सिबल होता है, और ये फीमेल क्यूलेक्स जो मच्छर होता है ना उसकी वजह से ये ट्रांसफ़र होता है। तो इसमें दोनों है ना कोजेज तो इसमें दे रखे हैं, लेकिन ये इसका करेक्ट ऑप्शन वो एक्सप्लेनेशन नहीं है। ये ये ब्रेंकेप्टाई है ना ये कैसे ये बीमारी को बनाता है, हाथी पाँव जो डिजीज होती है ना इसको कैसे बनाता है।
और ये इसका ट्रांसमिशन फैक्टर वेक्टर दे रखा है फीमेल क्यूलेक्स जो मॉस्किटो होता है ना उससे फैलता है ये। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर बी, दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं बट दोनों अलग अलग है, रीजन नहीं है इसका करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है Trypanosoma is a member of Protista, it is an eukaryotic unicellular parasitic flagellated organism. Trypanosoma है ना वो प्रोटिस्टा का मेंबर है, ये तो ट्रू है असर्शन तो। It is an eukaryotic unicellular parasitic flagellated organism. और ये क्यों है इसका प्रोटिस्टा का मेंबर, ये दे रखा है, ये यूकैरियोटिक होता है, यूनिसेलुलर पैरासाइटिक होता है और फ्लैजिलेटेड ऑर्गेनिज्म होता है, इसलिए इसको मेंबर प्रोटिस्टा का बनाया गया। तो ये दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं और ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है, तो करेक्ट ऑप्शन इसमें हो जाएगा option number A. Next question इसमें दे रखा है size of thymus decrease with advantage advancement of age, thymosin secretin decrease hence immunity decrease. तो देखो इसमें करेक्ट ऑप्शन है ना, तो थाइमस है ना वो उम्र के अकॉर्डिंग है ना धीरे धीरे है ना लेस हो जाती है। थाइमस जो ग्लैंड होती है ना, थाइमस ग्लैंड है ना वो उम्र के अकॉर्डिंग धीरे धीरे लेस हो जाती है। Thymosin secrete secretion decrease hence immunity decreason. और जो थाइमोसिन का सिक्रेशन है ना वो कम होने की वजह से इम्यूनिटी कम होती है। तो ये, ये इसमें रीजन है ना ये ट्रू नहीं दे रखा है। हाँ, थाइमोसिन का सिक्रेशन कम होने से इम्यूनिटी भी वो कम होती है, ये भी ट्रू दे रखा है और ये भी ट्रू दे रखा है, बट ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं दे रखा क्योंकि थाइमस जो ग्लैंड है वो क्यों होती है डिक्रीज एज के अकॉर्डिंग, ये नहीं, रीजन नहीं दे रखा है इसमें। तो करेक्ट ऑप्शन दोनों स्टेटमेंट है वो तो ट्रू है, बट ये इसका रीजन है ये करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें human immunodeficiency virus is known to cause, correct option है ना इसका ऑप्शन नंबर बी होगा 177 का आंसर। असर्शन और रीजन दोनों ट्रू है बट ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है human immunodeficiency virus is known to cause AIDS, it reduced count of T helper cell. तो देखो एड्स होता है ना वो एच आई वी की वजह से होता है और ये क्या करता है टी हेल्पर सेल को काउंट को कम कर देता है, यानी टी हेल्पर सेल को डैमेज करता है ये। लेकिन ये इसका रीजन नहीं दे रखा ना, ये कैसे करता है इसको, ये इन्फेक्ट कैसे करता है, इसका रीजन नहीं दे रखा है। तो असर्शन और रीजन दोनों ट्रू हैं बट इसका करेक्ट ऑप्शन है ना ऑप्शन नंबर टू सही होगा। असर्शन दोनों स्टेटमेंट ट्रू हैं बट ये रीजन
काम पर जीना काम देवता नाम तो क्या देना काम। बारी ले लिया बारी कर लेंगे।
बाहर काट दूँ बाहर काट दूँ बाहर ले।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें दे रखा है assertion only estrogen can be used for contraception. Estrogen है वो कॉन्ट्रासेप्शन के लिए यूज में आता है। रीजन दे रखा है estrogen inhibit ovulation and implantation. Estrogen है वो ओव्यूलेशन और इम्प्लांटेशन को इनहिबिट करता है, तो ओनली एस्ट्रोजन है वो इसको कॉन्ट्रासेप्शन को यूज में अकेला एस्ट्रोजन यूज में नहीं लिया जाता है, इसके साथ में और भी लिए जाते हैं। एस्ट्रोजन क्या करता है, ओव्यूलेशन और इम्प्लांटेशन को इनहिबिट करता है। तो जो करेक्ट ऑप्शन है असर्शन ही जब इसमें रॉन्ग हो गया तो ऑप्शन नंबर डी इसमें करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन दे रखा है MRI is the nice technique to detect the problems in internal organ. Two third of the human body is made up of hydrogen which has one electron. तो देखो इसमें एमआरआई टेक्निक है ना वो इंटरनल ऑर्गन की जांच के लिए यूज में ली जाती है और टू थर्ड जो पार्ट है ना ह्यूमन का वो हाइड्रोजन की वजह से बना होता है, इसलिए ये यूज में ली जाती है। तो इसका रीजन ट्रू नहीं है, ये असर्शन तो ट्रू दे रखा है इसमें, लेकिन रीजन इसका फॉल्स दे रखा है। तो करेक्ट ऑप्शन है ना ऑप्शन नंबर सी होगा। ये थी बच्चों आज की क्लास। मैंने इसको सीधे सीधे वे में एक्सप्लेन किया क्योंकि बच्चों ने पीछे वाले वीडियो देख के ये शिकायत की है कि मैम आप सारे क्वेश्चंस को ऑप्शंस को टिक मत किया करो। तो अगर आपको ना ये क्लास अच्छी लगी हो ना तो मेरे वीडियो सेशन को ना प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, जिससे जो भी बच्चे नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए अच्छी पी वाई क्यू प्रैक्टिस हो जाएगी। और नए बच्चे हैं वो इसको सब्सक्राइब करें चैनल को, और जिससे मैं आपके लिए अच्छे अच्छे ये वीडियो बना के ले आऊँ। और मैं इसके अंदर कंप्लीट है ना बायोलॉजी की प्रैक्टिस करवाऊँगी, जिसके अंदर P Y Q, P Y Q और एम सी क्यू दोनों होंगे। चैप्टर वाइज एम सी क्यू भी मैं लेके आने वाली हूँ इसके अंदर वीडियो प्रैक्टिस के लिए। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी प्लीज़ सेशन को लाइक ज़रूर करें, जिससे ये ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के पास में पहुँच सके। Thank you.